हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का Tellywood Updatez के नए वीडियो में। nyra banerjee की बायोग्राफी को ये वाली वीडियो में देखने वाले हैं। आइए जान लेते हैं nyra banerjee को। सबसे पहले इनके जन्म के बारे में बात करें तो 14 मई 1987 में इनका जन्म हुआ, जो कि मुंबई में ही हुआ था। तो गाइस, बचपन में इन्हें म्यूज़िक में, सिंगिंग में काफ़ी ज़्यादा शौक़ रहा है एंड इन्होंने क्लासिकल म्यूज़िक एंड गज़ल अपनी मदर से सीखा था एंड वे बच्चों के गाने भी गाया करती थी। इसी के साथ साथ उन्होंने कथक के डांस लेसन्स भी लिए थे दो साल तक, लेकिन फिर उन्हें रुकना पड़ा था because उनके जो फादर हैं वो इंडियन नेवी में काम करते थे, बार बार उनकी ट्रांसफ़र होती रहती थी। इसी के साथ साथ वो एक्टिवली अपने कॉलेज एंड स्कूल वाले दिनों में जो एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ होती हैं वहाँ पर भी काफ़ी ज़्यादा पार्टिसिपेट अच्छे से करा करती थी। एंड गाइज, अगर हम बात करें इनकी जो स्टडी वाला बैकग्राउंड है, एजुकेशनल बैकग्राउंड है वो क्या है, तो गाइज़ इन्होंने लॉ पढ़ा हुआ है। उन्होंने स्पेशलाइजेशन भी करी है इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स में, यानी कि अगर वो एक्ट्रेस ना होती तो वो एक लॉयर होती। इसी के साथ साथ इनका जो करियर है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहा है because सिर्फ टीवी सीरियल्स ही नहीं बल्कि तेलुगु, हिंदी, तमिल, मलयालम एंड कन्नड़ लैंग्वेज की जो फिल्म्स हैं वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा काम भी कर चुकी है। एंड उसके बाद हिंदी टेलीविज़न में काफ़ी फेमस टीवी सीरियल्स जैसे कि khatron ke khiladi, Divya Drishti, Pishachini जैसे रोल्स भी कर चुकी हैं। nyra banerjee के स्कूल का नाम था कैनोसा कॉन्वेंट हाई स्कूल, जो कि मुंबई में था। इनके कॉलेज का नाम था S V K M's Praveen Gandhi college of law. इनकी जो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन प्रॉपर वाली है वो है bachelor of legal science and bachelor of legislative law, यानी कि B L S L L B इन्होंने किया है। 2010 में इन्होंने पास कर लिया था। इनका जो रिलीजन है वो हिंदुइज्म है। तो गाइज़, अब हम इनके कुछ करियर के बारे में बात करें कि शुरुआत कैसी हुई थी। तो गाइज़, ग्यारहवीं कक्षा में ही इन्हें फिल्म्स वगैरह के ऑफर्स काफ़ी ज़्यादा आने लग गए थे। यहाँ पर जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया ही है कि वो गाने गाने की काफ़ी ज़्यादा शौकीन थी, तो एक बार वो गाना रिकॉर्ड कर रही थी एंड डायरेक्टर जी वी अय्यर ने उन्हें देख लिया, सुन लिया गाना गाते हुए। फिर उन्होंने उनको एकदम से साइन कर लिया था हिंदी टीवी सीरियल कदम्बरी के लिए। एंड ऑल्सो गाइज, एक रामायण फिल्म में भी इन्होंने सीता का रोल प्ले करने वाली थी, लेकिन जो डायरेक्टर हैं वो अनफॉर्चुनेटली दुनिया में नहीं रहे, तो वो प्रोजेक्ट कभी बन नहीं पाया। तो इसी करके और इनके बचपन में भी या और इनकी जो कॉलेज वाला टाइम है वहाँ पर भी जो स्टडीज़ वगैरह इनकी चलती थी, उसके कारण कई बड़ी बड़ी फिल्में बड़ी बड़ी प्रोडक्शंस की तरफ से भी रही हैं जिनको इन्होंने कैंसिल किया है, यानी कि जिनको इन्होंने रिफ्यूज़ किया है। बारहवीं ग्रेड में ही नायरा वर्क करने लग गई थी part time as a TV anchor. इनकी कार के बारे में बात करें तो इनकी पहली कार थी शेवरोलेट स्पार्क। तो गाइस, काफ़ी ज़्यादा नोन नाम बन गया था इनका हर इंडस्ट्री में ही, कन्नड़ में भी, तेलुगु में भी, तमिल में भी, हिंदी में भी इतनी ज़्यादा जगह ये रह चुकी हैं। इनका जो रियल नाम है वो nyra banerjee नहीं था।
इनका रियल नेम था मधुरिमा बनर्जी, लेकिन फिर करियर रीजंस के कारण, प्रोफेशनल रीजंस के कारण इन्होंने nyra banerjee अपना नाम कर दिया ताकि नाम थोड़ा यूनिक लगे, बिकॉज माधुरिमा नाम की एक्ट्रेसेस ऑलरेडी काफ़ी ज़्यादा हैं अलग अलग इंडस्ट्रीज़ में और उस करके कन्फ्यूज़न कई बार हो जाती होती है। कई बार ऐसे एक्ट्रेसेस करती होती हैं कि अपने नाम को चेंज करके थोड़ा शॉर्टन कर देती होती हैं और कुछ ना कुछ ऐसा नाम रख देती होती हैं जिसके नाम की दूसरी और एक्ट्रेसेस इंडस्ट्री में दूसरी ज़्यादा ना हो। अगर हम उनकी हाइट के बारे में बात करें तो उनकी हाइट है 5 फीट 7 इंचेस। जैसे कि आप लोगों को बताया, नायरा कई Movies वगैरह में काम कर चुकी हैं और उनकी कुछ Movies के अगर हम नाम लें तो वो होंगी मोना रगम, ऑरेंज, वेटा, सवारी 2, ग्रीन सिग्नल, टेम्पर। तो ऐसी बहुत सारी Movies हैं जिनका वो हिस्सा रह चुकी हैं। और अब हम उनके टीवी सीरियल्स के बारे में बात करें तो 2019 में उन्होंने किया था ज़बान संभाल के, उसके बाद sky fire, operation cobra, hello जी। 2019 में उन्हें मिला दिव्य दृष्टि सीरियल जो कि एक सुपर नेचुरल शो था, 2020 तक चला था और लोगों ने काफ़ी ज़्यादा पसंद किया था और इनको काफ़ी ज़्यादा नाम हिंदी इंडस्ट्री में यहाँ से मिला था। 2020 में इनका आया था एक्सक्यूज़ मी मैडम, एक कॉमेडी सीरियल जो कि ज़्यादा नहीं चल पाया था। 2021 से लेकर 2022 में रक्षाबंधन इन्होंने किया था और 2022 में किया था इन्होंने पिशाचिनी सीरियल कलर्स टीवी का सुपर नेचुरल शो, जहां पे इन्होंने एक चुड़ैल का रोल निभाया था। 2023 तक ये सीरियल चल पाया था। उसके बाद 2023 में कलर्स टीवी का ही रियलिटी शो फियर फैक्टर khatron ke khiladi 13 में हमें नजर आई थी, जहां पे एज ए कंटेस्टेंट इन्होंने पार्टिसिपेट किया था। ओटीटी प्रोजेक्ट्स जैसे कि फर्स्ट ए फैंटेसी 2 में भी ये निभा चुकी हैं फेमस रोल्स। कई म्यूजिक वीडियोज़ भी कर चुकी हैं जैसे कि जाना है तो जा जैसी और भी काफ़ी ज़्यादा सॉन्ग्स वगैरह में हमें ये देख चुकी हैं। तो यहाँ पर इसी के साथ इनकी हॉबीज़ के बारे में बात करें तो इनको काफ़ी ज़्यादा शौक़ है शूज़ की कलेक्शन करने का। 50 से 60 प्रीमियम शूज़ की कलेक्शन इनके पास है। इनको जिम जाना भी काफ़ी ज़्यादा पसंद है, वो फिटनेस फ्रीक है, अपनी डाइट पे पूरा ध्यान देती हैं एंड रेगुलरली रोज़ जिम जाती हैं जैसे ही उनको टाइम मिले, और वो जिम जाना बिल्कुल भी मिस नहीं करती है। nyra banerjee के अगर हम Net Worth के बारे में बात करें तो 40 करोड़ के अराउंड उनका Net Worth है 2024 में एज ऑफ now, और इनका करियर काफ़ी ज़्यादा ऊंचाई पे जा चुका है एंड करंटली हमें Bigg Boss सीजन 18 में भी ये देखने को मिलने वाली है। तो गाइज nyra banerjee अपना पूरा ट्राई करती हैं कि वो ज़्यादा से ज़्यादा टाइम अपनी मदर पूर्णिता बनर्जी के साथ स्पेंड कर पाएँ और क्वालिटी टाइम उनके साथ बिता पाएँ। तो गाइज़ ये था nyra banerjee का लाइफस्टाइल एंड उनकी बायोग्राफी। कमेंट सेक्शन में आप लोग ज़रूर बताइएगा और किस एक्टर की देखना चाहेंगे और आपको nyra banerjee पसंद है या फिर नहीं। आने वाले दिनों में और ऐसे वीडियोज़ के लिए हमारे चैनल को कर लेना सब्सक्राइब और बेल नोटिफिकेशन दबाना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। फिलहाल के वीडियो में इतना ही, हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अभी के लिए चलता हूँ, गुड बाय।